नमस्कार, आपका are kitchen में स्वागत है। आज हम आम का खट्टा मीठा चटनी बनाने जा रहे हैं, जो कि इसमें एक बूंद भी तेल नहीं डाला हुआ है। इसको बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही चटपटा है। देखिए इसके लिए आपको क्या क्या सामग्री लगेगा। दो सौ ग्राम कच्चा आम लेना है, सवा सौ ग्राम गुड़ है, एक चम्मच सफ़ेद नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर, एक चम्मच काला नमक। कच्चा आम को छीलकर हमने पतला पतला लंबा लंबा काट लिए हैं। आप किसी आकार में भी आम को काट सकते हैं, कद्दूकस भी कर सकते हैं। कढ़ाई गरम करके उसमें एक कप पानी डालेंगे और पानी डालकर उसमें गुड़ डालेंगे और गुड़ को पिघलने तक इसको पकाना है। गुड़ पिघल जाएगा तब इसमें हम कच्चा आम डालेंगे। देखिए गुड़ पिघल गया है। अब इसमें कच्चा आम डालकर इसको अच्छा से मिलाएंगे। अच्छा से मिलाने के बाद इसको एक उबाल आने देंगे। देखिए मेरा एक उबाल आ गया। इसको अच्छा से फिर चलाएंगे और चलाकर फिर इसको ढक्कन लगाकर दो से तीन मिनट पकाना है। हम तोतापुरी आम से खट्टा मीठा चटनी बनाए हैं। तोतापुरी आम कम खट्टा रहता है, इसलिए हमने गुड़ थोड़ा कम डाले हैं। अगर आपका खट्टा आम ज़्यादा है तो आप गुड़ ज़्यादा डालना पड़ेगा आपको। आप इसको चीनी से भी बना सकते हैं। ढक्कन हटाने के बाद देखिए मेरा आम थोड़ा मुलायम हो गया है, पक गया है। अब इसमें हम नमक डालेंगे, काला नमक और सफ़ेद नमक डालेंगे। काला नमक ज़रूर डालिए, इससे आपका चटनी बहुत ही चटपटा बनेगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। आप इसको कांच का बोयाम में रखिएगा तो एक महीना तक बाहर में भी बहुत अच्छा से आपका चटनी चलेगा। इसको आप फ्रिज में रखिएगा तो और ज़्यादा दिन तक चलेगा। जब आपका चटनी अच्छा से गाढ़ा हो जाए तब हम इसमें मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर डालेंगे। पहले डालिएगा तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। देखिए मेरी चटनी गाढ़ा हो गया है, तब हम इसमें मिर्च पाउडर डाले हैं। मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अब भुना हुआ जीरा का पाउडर डालना है और इसको अच्छा से मिलाकर, ज़्यादा पकाना नहीं है, मिलाकर इसको हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा करके ही बरनी में रखना है। इस तरह का एक फोरन वाला भी चटनी होता है जिसमें कि मसाला बिल्कुल ही नहीं पड़ता है, एकदम सादा होता है। देखिए मेरा चटनी बनकर तैयार हो गया है। एक बार यह रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप रोटी, पराठा, दाल चावल किसी के साथ भी आप खा सकते हैं। अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.